नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आया हरियाणा से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सर्पदमन हरियाणा के किस प्राचीन नगर का नाम है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी सपिद्दो। सर्पदमन आपका हरियाणा के प्राचीन नगर सपिद्दो का नाम है जो कि आपका जींद जिले में पड़ता है। और जींद जिले की स्थापना 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और जींद जिले को जयंती देवी नगर और हरियाणा के हरदिया के उपनाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में लिबर्टी जूते कहाँ पर बनाए जाते हैं? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी करनाल में। हरियाणा में लिबर्टी जूते आपके करनाल के गरौंडा नामक स्थान पर बनाए जाते हैं। और करनाल जिले की स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई थी। और करनाल जिले को हरियाणा का पेरिस, धान का कटोरा और कर्ण नगरी के उपनाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा नगर बुनकरों के शहर के नाम से प्रसिद्ध है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी पानीपत। हरियाणा का पानीपत जिला बुनकरों की नगरी या फिर बुनकरों के शहर के नाम से प्रसिद्ध है। और पानीपत जिले की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ निवासी को की गई थी। और इसके अलावा पानीपत जिले को हैंडलूमों का शहर और पेट्रोकेमिकल हब के नाम से भी जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा से राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी 5 सदस्य। हरियाणा में राज्यसभा से 5 सदस्य मनोनीत होते हैं। और हरियाणा में राज्यसभा की सीटें आपकी 5 और लोकसभा की सीटें आपकी 10 और हरियाणा में विधानसभा की सीटें आपकी 90 है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, च्यवन ऋषि की स्मृति में मेला किस पहाड़ी पर लगता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी ढोसी की पहाड़ी पर। च्यवन ऋषि की स्मृति में मेला आपका ढोसी की पहाड़ी पर लगता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में बल्लभगढ़ के किस राजा ने बलिदान दिया था?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी नाहर सिंह ने। सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में बल्लभगढ़ के राजा नाहर सिंह ने अपना बलिदान दिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पशुधन बीमा योजना की शुरुआत हरियाणा सरकार के किस मंत्री के द्वारा की गई थी? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी ओपी धनखड़ के द्वारा, जो कि आपकी पशुधन बीमा योजना की शुरुआत की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, H S I I D C के वर्तमान प्रबंधक निदेशक कौन है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी एम नागराज, जो कि आपके H S I I D C के वर्तमान प्रबंधक निदेशक है। H S I I D C यानी Haryana state industrial and infrastructure development corporation, जो कि आपकी फुल फॉर्म होती है और इसका मुख्यालय आपका पंचकुला में स्थित है और इसकी स्थापना 8 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में राजा जन्मिया का संबंध किस नगर से है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी सफीदों से। हरियाणा में सफीदों से राजा जन्मिया का संबंध है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार में महिला एवं बाल विकास, सूचना, जनसंपर्क और सांस्कृतिक मामलों के मंत्रालय किसके पास है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कविता जैन के पास। हरियाणा सरकार के महिला एवं बाल विकास, सूचना, जनसंपर्क और सांस्कृतिक मामले आपके कविता जैन के पास है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कुल कितने प्रशासनिक मंडल है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी छः। हरियाणा में कुल छः प्रशासनिक मंडल है और ये मंडल आपके अंबाला, करनाल, रोहतक, हिसार, गुरुग्राम और फरीदाबाद है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के प्रथम राजकवि कौन थे? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी उदय भानु हंस, जो कि हरियाणा के प्रथम राजकवि थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले की सीमा भारत के अन्य किसी राज्य को स्पर्श नहीं करती है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी रोहतक। हरियाणा के रोहतक जिले की सीमा भारत के अन्य किसी राज्य को स्पर्श नहीं करती है। और इसके अलावा आपका चरखी दादरी, जो कि अन्य किसी भी राज्य के साथ स्पर्श नहीं करता है। और रोहतक जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को हुई थी और रोहतक जिले को शुगर सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के लोहे पुरुष के नाम से कौन जाना जाता है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी बंसीलाल, जो कि आपके हरियाणा के लोहे पुरुष के नाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जिला सबसे आखिर में बना था? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पलवल। पलवल जिला आपका आखिर में बना था, परंतु सबसे लास्ट में जो जिला बनाया गया था हरियाणा का, वो आपका चरखी दादरी बनाया गया था। लेकिन ऑप्शन के हिसाब से आपसे इसमें आपका पलवल है जो कि लास्ट में बनाया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र स्थित बिड़ला मंदिर किस सरोवर के निकट स्थित है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी ब्रह्म सरोवर के नजदीक। कुरुक्षेत्र स्थित बिड़ला मंदिर आपका ब्रह्म सरोवर के पास स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हरियाणा में मंडल नहीं है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी करनाल, जो कि आपका डिवीजन नहीं है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह किसकी मान्यता है कि गुरु जम्भेश्वर भगवान विष्णु के अवतार थे? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी विश्नोई के, जो कि आपकी यह मान्यता है कि गुरु जम्भेश्वर भगवान विष्णु के अवतार थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से के एम पी का पूर्ण रूप निम्नलिखित में से कौन सा है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी कुंडली मानेसर पलवल, जो कि आपका के एम पी का पूर्ण रूप होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक का जन्म कहाँ कब हुआ था? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी तीन सितंबर उन्नीस सौ बानवे को रियो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक का जन्म हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने चंद्रगुप्त मौर्य को मगध का शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया था? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कौटिल्य। कौटिल्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को मगध का शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीक राजदूत मेगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी इंडिका। ग्रीक राजदूत मेगस्थनीज ने इंडिका पुस्तक लिखी थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसरोवर क्षेत्र से किस नदी का उद्गम हुआ है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी ब्रह्मपुत्र का। मानसरोवर क्षेत्र से नदी आपकी ब्रह्मपुत्र का उद्गम हुआ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने किस जिले में एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के संग्रहालय की स्थापना की है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी पंचकूला। राज्य सरकार ने हरियाणा के पंचकूला जिले में एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के संग्रहालय की स्थापना की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीकंठ जनपद किस जिले को कहा जाता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कुरुक्षेत्र को। श्रीकंठ जनपद के उपनाम से कुरुक्षेत्र जिले को जाना जाता है और इसके अलावा इसे धर्मनगरी, तीर्थराज, सिटी ऑफ पार्क्स के उपनाम से भी जाना जाता है। और कुरुक्षेत्र जिले की स्थापना आपकी 23 जून 1973 को की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा नामक किस पुराण में है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी स्कंद पुराण में। हरियाणा नाम आपका स्कंद पुराण में मिलता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा शब्द किस कृति से प्राप्त हुआ है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी पाषणा हचरियु से। हरियाणा शब्द आपका पाषणा हचरियु कृति से प्राप्त हुआ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वेद में हरियाणा की दो प्राचीन नदियों का उल्लेख है जो आज लुप्त है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी ऋग्वेद में। ऋग्वेद में आपकी हरियाणा की दो प्राचीन नदियों का उल्लेख है जो आज लुप्त है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिव्यादान में किस नगर का उल्लेख हुआ है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी ए और बी में, यानी दिव्यादान में आपका रोहतक और अग्रो नगरों का उल्लेख हुआ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के स्तंभ लेख की लिपि कौन सी थी? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी ब्राह्मी लिपि, जो कि आपकी अशोक स्तंभ के लेख की लिपि थी। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी है जो आप सभी के लिए है, कृपया कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जुई नहर द्वारा प्रमुखतः हरियाणा के किस जिले में सिंचाई होती है?
हमारे पास और ऑप्शन है भिवानी, सिरसा, कुरुक्षेत्र या सोनीपत। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा जुई नहर के द्वारा प्रमुख रूप से हरियाणा के किस जिले में सिंचाई की जाती है। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।